Hello everyone, welcome to learn math uniquely. आज के वीडियो में हम root wale number का कैसे गुना करते हैं वो हम सीखेंगे, बिल्कुल बेसिक से हम सीखेंगे, तो आप वीडियो अंत तक देखिएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए पहले हम टाइप वाइज सीखेंगे, ठीक है। टाइप वन ये है कि जब दोनों नंबर सेम हो, ठीक है। यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पर root फाइव है और यहाँ भी root फाइव है, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर क्या है, ए और बी दोनों नंबर क्या है, सेम है। वैसे नंबर का गुना हम कैसे करेंगे, चलिए फिर हम सीखते हैं। देखिए जब भी हमें root wale number ka guna करना है उसके लिए एक फार्मूला हमें हमेशा याद रखना है। देखिए फार्मूला है root under A into root under B, ठीक है, is equal to होता है root under A into B, ठीक है। ए क्या है, ए कोई भी एक नंबर है, ठीक है। बी क्या है, कोई भी एक नंबर है। दोनों नंबर सेम भी हो सकता है और दोनों नंबर अलग भी हो सकता है, ठीक है। तो ये एक फॉर्मूला है root under A into root under B is equal to होता है root under A into B, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर root under five into root under five है, ठीक है। यहाँ पर ए क्या है, फाइव है और यहाँ पर बी क्या है, फाइव है। इसका मतलब दोनों नंबर क्या है, सेम है। तो इसे हम किस तरह लिखेंगे, यहाँ पर root under A into B है तो हम यहाँ पर लिखेंगे रूट अंडर ए क्या है, पाँच है, पाँच गुना बी क्या है, पाँच है, पाँच, ठीक है। अब यह इज इक्वल टू पाँच गुना पाँच पच्चीस होता है, पच्चीस, ठीक है। तो पच्चीस का वर्गमूल क्या होगा, पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है, आपको पता होगा, तो इज इक्वल टू पाँच। यही हमारा आंसर हो गया। बहुत ही आसान था, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए फिर हम टाइप टू देखते हैं। देखिए टाइप टू क्वेश्चन है रूट अंडर चौंसठ इंटू रूट अंडर इक्यासी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ए क्या है, चौंसठ है और बी क्या है, इक्यासी है। तो इसका मतलब दोनों ए और बी अलग अलग है। तो इसे हम कैसे गुना करेंगे, आइए सीखते हैं। इज इक्वल टू करेंगे root under A into B होता है, ए क्या है, चौंसठ है, चौंसठ गुना बी क्या है, इक्यासी है, इक्यासी, ठीक है। यहाँ तक हमने लिख दिया। Is equal to root under चौंसठ को हम क्या लिख सकते हैं, आठ अठाई चौंसठ होता है, आपको पता होगा। आठ को हम आठ बार गुना करते हैं तो चौंसठ आता है, तो आठ गुना आठ हम लिख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह देखिए यहाँ पर गुना का साइन है, गुना लिख देंगे। उसी तरह देखिए यहाँ पर इक्यासी है, यहाँ पर इक्यासी है, इक्यासी किसका स्क्वायर होता है, नौ का स्क्वायर होता है, तो हम नौ गुना नौ लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा मैंने क्या बताया। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन था रूट अंडर चौंसठ गुना रूट अंडर इक्यासी, यहाँ पर ए क्या है, अलग है, यहाँ पर ए और बी दोनों अलग अलग है। तो पहले हम क्या करेंगे, root under A into B कर देंगे, चौंसठ गुना इक्यासी कर देंगे। चौंसठ किसका स्क्वायर होता है, आठ का स्क्वायर होता है, तो आठ गुना आठ हम लिख सकते हैं। इक्यासी किसका स्क्वायर होता है, नौ का स्क्वायर हो सकता है, तो हम नौ गुना नौ लिख सकते हैं। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। यहाँ पर एट इंटू एट है, उसमें से हम एक एट बाहर कर लेंगे, ठीक है, गुना नौ गुना नौ है, उसमें से हम एक नौ कॉमन कर लेंगे, नौ। आठ गुना नौ कितना होता है, आठ नौ बहत्तर is equal to seventy two. यही हमारा आंसर हो गया, बहुत ही आसान था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको नहीं पता है 64 और 81 का वर्गमूल कितना होता है तो हम कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, आइए सीखते हैं।
देखिए एग्जाम्पल लेते हैं, root under sixteen into root under four, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो पहले हम यहाँ लिखेंगे रूट अंडर, यहाँ पर सिक्सटीन है, सिक्सटीन इंटू यहाँ पर फोर है, फोर, ठीक है। सोलह गुना चार चौंसठ होता है, is equal to root under sixty four, ठीक है। अब हम इसका प्राइम फैक्टर निकालेंगे, ठीक है। देखिए कैसे निकालते हैं, यहाँ पर सिक्सटी फोर लिखेंगे। अब हमें देखना है सिक्सटी फोर किससे कैंसिल होगा, दो, दो तिहाई छः, दो दूनी चार, ठीक है। दो यहाँ लिखेंगे, दो एकम दो, दो छक बारह, दो, दो अठे सोलह, दो, दो चौका आठ और दो, दो दूनी चार, ठीक है। अब इन सारे को हम यहाँ पर नोट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः दो है, दो गुना, इसे हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। इसे मैंने यहाँ पर नोट कर लिया, ठीक है। अब हमें दो दो का पेयर बनाना है, दो का पेयर, दो का पेयर, दो का पेयर, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दो गुना दो है, एक पेयर हुआ, उसमें से एक दो निकला, ठीक है। गुना दो गुना दो है, एक पेयर है, उसमें से हम एक दो यहाँ लिखेंगे, गुना दो गुना दो है, एक पेयर है, उसमें से हम एक दो यहाँ लिखेंगे, ठीक है। अब इन सारे को गुना करेंगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, इसका आंसर कितना निकला, आठ। यही इसका आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए फिर हम थर्ड टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। मान लीजिए क्वेश्चन दिया है दो रूट पाँच गुना तीन रूट सात, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर रूट फाइव है और यहाँ पर रूट सेवन है, ठीक है। यहाँ पर दो है और यहाँ पर तीन है, ठीक है। तो इसे हम कैसे गुना करेंगे, पहले हम जो बाहर में नंबर है उन दोनों को गुना कर देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे दो गुना तीन, यहाँ पर रूट फाइव है, रूट फाइव, यहाँ पे गुना का साइन होगा, गुना रूट सात, ठीक है। दो गुना तीन छः होता है, छः गुना, मैंने अभी ऐसे ही क्वेश्चन को सॉल्व कराया है। अगर यहाँ पर दोनों नंबर सेम नहीं है तो पहले हम क्या करेंगे, रूट अंडर पाँच गुना सात कर देंगे, ठीक है। इज इक्वल टू यहाँ पर छः है, छः रूट, यहाँ पर गुना छुपा हुआ है, पाँच गुना सात, पाँच सते पैंतीस होता है, पैंतीस, ठीक है। पैंतीस का तो वर्गमूल नहीं होता है, इसीलिए छः रूट पैंतीस यही इसका आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया है तो एक और एग्जाम्पल से इसे हम समझते हैं। देखिए क्वेश्चन है two root five into three root eight. इस क्वेश्चन में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर आठ है, इसका मतलब दोनों सेम नहीं है, और यहाँ पर दो है, यहाँ पर तीन है। तो पहले हमें दो गुना तीन करना है, दो गुना तीन छः होता है, छः, यहाँ पर रूट पाँच है और यहाँ पर रूट एट है, तो हम क्या करेंगे, रूट अंडर पाँच गुना आठ कर देंगे, ठीक है। छः रूट अंडर पाँच अठे चालीस होता है, चालीस, इसका हम वर्गमूल निकाल सकते हैं। देखिए चालीस, दो से हम कैंसिल करेंगे, दो दूनी चार जीरो, दो एकम दो जीरो, दो पच्चे दस, ठीक है। तो इसे हम यहाँ पर नोट करेंगे, छः, छः गुना दो गुना दो गुना दो गुना पाँच है, ठीक है।
Is equal to, अब हम सेम नंबर का पेयर बनाएंगे, छः गुना दो गुना दो है, ये एक पेयर हुआ। यहाँ पर दो गुना पाँच है, इसका मतलब यहाँ पर कोई पेयर नहीं बन सकता है। यहाँ पर दो गुना दो है तो उसमें से हम एक दो यहाँ लिख देंगे। पाँच गुना दो है, इसका कोई पेयर नहीं बना है तो इसे हम रूट के अंदर ही रहने देंगे, ठीक है। पाँच गुना दो कितना होता है, दस होता है, दस, ठीक है। छः गुना दो, छः गुना दो बारह होता है, बारह रूट दस, यही इसका आंसर हो गया। देखिए मैंने इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया। क्वेश्चन था two root five into three root eight, ठीक है। इसे हमें गुना करना है, यहाँ पर सेम नंबर नहीं है, यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर आठ है, ठीक है। तो पहले मैंने दो गुना तीन किया, छः हुआ, छः पाँच गुना आठ, पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है, छः रूट चालीस, चालीस का हमें वर्गमूल निकालना है, चालीस का गुणनखंड करते हैं तो इतना आता है, ठीक है। अब हमें सेम नंबर का पेयर बनाना है, दो गुना दो ये सेम नंबर है तो उसमें से एक दो निकल गया, दो गुना पाँच है, यहाँ पर कोई सेम नंबर नहीं है तो इसे हम रूट में ही रहने देंगे। छः गुना दो बारह होता है, बारह रूट दस, यही इसका आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। Thank you.